नमस्कार दोस्तों सवागत आप सभी का आपके अपने चैनल केरेयर पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में लेकर आए रेलवे ग्रूप D 2022 से रिलेटरी क्यूशन दोस्तों आज की इस वीडियो में जो क्यूशन कराने वाले हैं वो आपके प्रीवेस एरकेस GKJS के की क्यूशन भी रहेंगे और साथ में करेंट अफेर की क्यूशन भी रहेंगे तो आपको बगैर स्क्रिप के वे इस वीडियो को पूरा अंतक लगाना है और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लें आपको ये क कमेंट करेंगे आपके सभी डाउट यहां पर कलेर के जाएंगे तो चलिएगा दोस्तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो आज का पहला क्यूशन है अकबर का जनम कब हुआ था बताएंगे आप लोग अकबर का जनम कब हुआ था तो कब हुआ था दोस्त तो दोस्तो मुगल सासकों में सबसे लंबा सासिंकाल अकबर काई रहता, एक क्यूशन और बनता यहीं से, कि मुगल सासकों में अनपड सासक कौन था, मुगल सासकों में अनपड सासक कौन था, तो दोस्तो अकबर था, याद कहीं अनपड सासक, चलिए, नेक्स क्यूशन करते दोस्तो जल्दी-चल्दी video को like or share कर देंगे आप लो Next question आपके लिए भारती राश्टी ओंगरेश के पर्थम मुस्लिम अदेक्स कॉन थे भारतीए राश्टी ओंगरेश के पहले मुस्लिम अदेक्स कॉन थे तो दोस्तों कॉन थे बदरुदिन तईयब जी, option C आपका बदरुदिन तईयब जी यहाँ पर right answer होगा, next question देखी, लोश्तम को किसके दुवारा बनवाया गया था लोश्तम को किसके दुवारा बनवाया गया था तो दोस्तो right answer होगा यहाँ पर option C, चंद्रगूब दुवाअ के दुवारा याद एकना दोस्तो, लोश्तम को चंद्रगूब दुविते के दुवारा बनवाया गया था, next की का Koran की भाग लूव में किसका वर्नन है सु는दान के भाग लूव में किसका वर्णन है किसका है दोस्तों पंचायत का ओप्शन ए आपका पंचायत यहां पर राइट अंस हुआ दोस्तों बताइए का सबसे पहले पंचायत अधिनियम कहां पर लागू किया गया तो दोस्तों सबसे पहले पंचायत राज अधिनियम सबसे पहले राजस्तान के कि ती घोषना कब की गई तो दोस्तों कब की गई थी राय तनसु आपर 1948 में option D.1949 आपका राय तनसु गएंपर next question सबसे अधिक विशयली मचली कौन सी है इनमें से सबसे अधिक विशयली मचली कौन सी है कौन सी दोस्तों राय तनसु गएंपर option C. इस टोन फिस सबसे अधिक विशयली मचली होती है next दिकिएगा नेपोलिन के पीता का नाम क्या था नेपोलिन के पीता का नाम क्या था क्या नाम था? कारलो बोना पार्ट option D. कारलो बोना पार्ट आपका राय तनसु गएंपर next दिकिएगा उससे पहले गरणर जनरल का नाम बताईए जिन पर महा ब्योग चलाएगा था उससे पहले गरणर जनरल का नाम बताईएगा जिन पर महा ब्योग चलाएगा तो दोस्तों कौन था? वारिन हिस्टिक्स option A. आपका राय तनसु गएंपर next दिकिएगा बताईएगे आप लोग मूल करतेओं का वर्णर स्विधान के किस अनुचेद में है किस में दोस्तों अनुचेद 51 कैमे option C. अनुचेद 51 के आपका राय तनसु गएंपर next दिकिए जूम केति के लिए पर्चलीत राज्य कौन सा है? option D. अनुचेद 51 के लिए पर्चलीत राज्य कौन सा है? कौन सा दोस्तों? नागालेंड option D. नागालेंड राज्य जूम केति के लिए पर्चलीत राज्य यार रखेंगे next question करनाडा का राष्ट्य खेल क्या है? बताएंगे आप लोग करनाडा का राष्ट्य खेल क्या है? क्या है दोस्तों? आई से होकी option B. आई से होकी करनाडा देश्का राष्ट्य खेल यार रखेंगे next question दोलावीरा भारत के किस राज्य में है? दोलावीरा भारत के किस राज्य में है? किसमें दोसो, गुजरात राजे में है, option A, गुजरात राजे, राय तरन सुगेंपर, next देखेगा, अशोक चकरे, पाने वाली, पर्थम महिला कोन है, अशोक चकरे, पाने वाली पहली महिला कोन है, कोनें दोसो, निर्जा भहनोत, option B, निर्जा भहनोत, आपका राय तरन पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुश्लिम सार से कौन था दोस्तों फिरोजसा तूगलक था option B फिरोजसा तूगलक आपका राइट अनसर होगा next देखी का जंडा समीति के अद्धिक से कौन थे बताएंगे आप लोग जंडा समीति के अद्धिक से कौन थे बताएंगे आप लोग भारती राष्टी कोंगरिस के पहले अद्धिक से कौन थे व्योमेश चंदर बनेजी option A व्योमेश चंदर बनेजी आपका राइट अनसर होगा पर next देखी का आधुनिक राष्टवाद का पैगंबर किसे कहा जाते है आधुनिक राष्टवाद का पैगंबर किसको कहा जाते है किसको कहा जwalk है तो दोस्तों राइट अंस हो जाए अपर आदू निक्रास्वाद का पेगम्बर अरुविन गोष को कहा जाता है या जखेंगे option b अरुविन गोष आपका राइट अंस हो गया पर नेक्स देखा है बीरबल का वास्तिविक नाम क्या था क्या था दोस्तो महेश्दास option C महेश्दास आपका right answer हो गया पर next देखेगा सुविधान संसोधन की परक्रिया कहां से ली गई है सुविधान संसोधन की परक्रिया कहां से ली गई है दोस्तो तो कहां से ली गई है चले देखेगा दक्सिन अफरीका की सुविधान से, सुविधान संसो दोन की परिक्रिया दक्सिन अफरीका के सुविधान से लिगए है, याद किंगे, Option D आपका राइट अनस होगा, Next दिकी, एवरिष्ट पर चड़ने वाली पर्थम नेत्रहिन महिला कौन थी? एवरिष्ट पर चड़ने वाली पहली नेत्रहिन महिला कौन थी? कौन थी दोस्तों, एरिक बिन मेमर पहली नेत्रहिन महिला थी, एवरिष्ट पर चड़ने वाली, Option A, Right अनसुर होगा, Next दिकीगा, भारत में पहली बार जन्गरना कम हुई? दोस्तों, अपना एक लाइक इस वीडियो को दीजेगा, एक शेर दीजेगा, ताकि ये नए बचों तक जुड़े इस वीडियो, और वो भी आपने एक्जाम की तियारी को यापर जुड़कर बढ़ाश के, तो जल्दी चली वीडियो को लाइक और शेर करेंगे, तो देखिए भारत में पहली बार जनगंडा कब हुई, तो दोस्तों कब हुई थी, 1872 में, ओप्शन C, आपका राइट अंसुग है पर, नेक्स्ट क्यूशन, पर्तम फैक्ट्री अधिनियम किसके सासन काल में पारित हुआ था, पर्तम फैक्ट्री अधिनियम किसके सासन काल में पारित हुआ था, तो दोस्तों राइट अंसुग है पर, ओप्शन B, लोड रिपन के काल में, पर्तम फैक्ट्री अधिनियम, लोड रिपन के सासन काल में पारित हुआ था, नेक्स देकिगा, राजे सभा की पहली बैठक कब हुई थी तो तेरा मई 1952 में राजे सभा की पहली बैठक हुई थी option A आपका right answer paper next देकी का परवत चोटी केटू की उच्चाई कितनी है कितनी है दोस्तो 8611 मिटरे परवत चोटी केटू की उच्चाई option C आपका right answer paper next है वशा को पचाने वाला enzyme कौन सा होता है वशा को पचाने वाला enzyme कौन सा होता है कौन सा होता है lipase enzyme होता है वशा को पचाने वाला option D आपका lipase enzyme right answer होगा next question परटेक जवार के बीच कितने समय का अंतर होता है पर तेक जो आर के बीच में कितने समय का अंतर होता है कितने समय का होता है 12 गंटे 26 मिनिट का Option C आपका right answer हो गया पर Next दिकी का आशो के लेखो को सबसे पहले कब पढ़ा गया आशो के लेखो को सबसे पहले कब और किसके दौरा पढ़ा गया Option B आपका right answer होगा Next दिकी का हिमाउती किस नदी की साहिक नदी है हिमाउती किस नदी की साहिक नदी है तो दोस्तो किस की है काविरी नदी की साहिक नदी हिमाउती Option D आपका right answer है पर काविरी Next दिकी का चंदरपरबा राष्टिये वन्य प्राणी अभ्याने किस राजी में है ये उत्रपरदेश में है उप्शन भी आपका उत्रपरदेश राइट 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 किसी ने चीया था di Sh53 का आविश्कार किसी ने किया था ah kis teиц दोस्तों जॉन स अंतों ऋप्षान की पर्थिसेट मात्रा किसी ने की किया था किसी डीज़ाल संट तक स्थारा कितनी होती ऐए महानसरी में ओखसीजन की तो 65% होती है तो 65% होती है Option D आपका right answer आपर next देखेगा वाहित पर्वत किस देश में इस्तित ए वाहित पर्वत किस देश में इस इसो किस में है उप्शन A उप्शन A You the USA आपका जही आंसर होगा नेश्ट एकिगा दुवादार जल पर पात किस नदी पर सिते हैं कौन सी नदी पर है तो तो कौन सी नदी पर है नर्मदा नदी पर ओप्शन C नर्मदा नदी आपका राइट रंस हो गया पर नेश्ट ए भारतीय मोशं विझ्यान विवाद किस नदी पर दिल्ली सलतनत की स्तापना किसके दुवारा की गय थी पताएंगे ते दोसटों राइट रंस हो के आप paर कुटबुदिन एबग के द्वारा Option A कुटबुदिन एबग आपका राइट अन्सुग है पर Next देखेगा Nobel पुरुषकार प्राथ करने वाले पर्थम भारतिय कोन थे Nobel पुरुषकार पाने वाले पहले भारतिय कोन थे तो दोसो कोन थे Ravindar Natagor थे Option B आपका राइट अन्सुग है पर Next देखेगा Sikkim Rajay को पूर्ण Rajay का दरजा किस स्विधान संसुदन के तहत मिला तो दोसो किसके बिलकुल देखे तो राइट अन्सुगाए पर Option A Sikkim Rajay को 36 स्विधान संसुदन के तहत पूर्ण राजे का दर्जा दिया गया Option A, आपका 36 स्विधान संसों दनिया पर राइत अंस होगा Next रावत भाटा परमानु सनितर किस राजे में है रावत भाटा परमानु सनितर किस राजे में है किस में है राजस्थान में Option D, Rajasthan, आपका right answer पर, next है, Kolkata, Stock Exchange की सापना कब होई थी, Kolkata, Stock Exchange की सापना कब होई थी, कब होई थी दोस्तो, 1907 में, Option B, 1907, आपका right answer पर, next है, Best Bakery, Hatya Khan, किस राजे में समझ देते हैं, Best Bakery, Hatya Khan का समझ किस राजे से, किस है दोस्तो, right answer पर, Option A, Gujarat Rajas, next देखेगा, हमारे राष्टी दोज, की लंबाई और चोडाई का अनुपात क्या है, राष्टी दोज की, Lंबाई और चोडाई का अनुपात क्या है, दोस्तो, क्या है, तो चलिए देखी, right answer पर, 3 अनुपात 2, Lंबाई और चोडाई का अनुपात है, Option B, आपका right इतन सोब्य पर तीन अनुपात दो याद रखेंगे Next मानसरी में भोजन मुख्य ते कहाँ पच्छदे तो दुश्व पाच्छन के या है मानसरी में वो मुक्षे प्रारम होती मुक्षे तो प्रारम होती है लेकिन आप बात जोरी पस्तिका पर तो दोस्तो छोटी आत में मुक्षे प्राड़ाबाग होकर पांचन के लिया छोटी आत में संपन होती है यह आप लोग याद रखेंगे Next देखेगा सबसे न्यूंतम तरंग धहद किस रंकी होती है तो दोस्तो किस की होती है चले देखें बैंगनी रंग की Option D बैंगनी रंग आपका राइट अंसर होगा है पर Next देखेगा विशव का एक मातर हिंदू राष्टर कोन है विशव का एक मातर हिंदू राष्टर कोन है तो दोस्तों कोन है नेपाल विश्व का एक मातर हिंदू राष्ट्र है Option A आपका नेपाल राइट राइट रहोगा Next देगा अध्यादे से जारी करने का अधिकार किसके पास है अध्यादे से जारी करने का अधिकार किसके पास होता है किसके पास है दोस्तों के ओल राश्टपती और के ओल राचिपाल दोनों के पास होता है तो option C A और B दोनों आपका राई तन्सुग गया पर जैसिंग Option B, जैसिंग आपका सही होगा जैसिंग के दौरा जंतर मंतर का निर्मान किया गया Next एक है राजियो गांदी खेल रतन पुरुषकार के पर्तम विजयता कौन है तो दोस्तों कोन है विश्वनात आनद है Option C, आपका राई तर्म सुगया Next एक है बंगाल का बाग किसे कहा जाते है आसुतोस मुकरजी को बंगाल का बाग का जाते है याद रखेंगे और आज का last question दोस्तों CISF Academy किस सिराजे में CISF Academy किस सिराजे में तो दोस्तों किसमें राई तर्ण सुगया पर option B, आंधर परदेश में दोस्तों आपके लिए homework है CISF की full form कियाती है Hindi में और English में आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे और इसकी CISF किस्ता आपना कभूई ये भी आप लोग हमें कमेंट करके जुरूर बताएंगे तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अशी लगी हो